नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Rinky Education में। और नेवी ट्रेड्समैन क्या है, सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आ रहा है कि हम नेवी ट्रेड्समैन की जो पोस्टर्स आई हुई हैं उनमें नौकरी लगने के बाद कौन-कौन से काम करने पड़ते हैं, क्या-क्या काम करना पड़ेगा, कैसी ड्यूटी होगी, कहाँ पर ड्यूटी होगी, क्या-क्या आपको करना पड़ेगा और किस ट्रेड में क्या काम करना पड़ेगा। इस वीडियो में आपको सारे क्वेश्चनों के उत्तर मिलेंगे, सारे क्वेश्चंस के आंसर मिलेंगे। बस आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। और सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा जो फर्स्ट नंबर पे है इलेक्ट्रीशियन फीटर, ठीक है। इलेक्ट्रीशियन फीटर क्या होता है कि rewinding of all electrical rotary mechanics including generator, converter और motor, armature, transformer, also responsible repair in shop floor in जो भी इलेक्ट्र इलेक्ट्रिकल चीज़ें होती हैं जैसे जनरेटर हुआ, कन्वर्टर हुआ, मोटर हुआ, आर्मेचर्स हुए, ट्रांसफर्स हुए, इनका सभी का सांभ संभाल करनी होती है एक इलेक्ट्रिकल फीटर को। अब इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोप्लेटर का क्या काम होता है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग एक्टिविटी होती है जो भी जार्ड में, वो सारी इन्होंने करनी होती हैं, जैसे लो पावर बैटरी और loading unloading the main propulsions battery of जो बैटरीज वगैरह का काम होता है वो इलेक्ट्रो प्लेटर का काम होता है, बैटरीज का काम होता है। जो, जो शिप में बैटरी होती है, आपकी नेवी में जितनी भी बैटरी होती हैं उनका काम इलेक्ट्रोप्लेटर का होता है। अब इंजन फीटर की बात करें, इंजन फीटर की जो अगर आप इंजन फीटर के लिए भरते हैं तो उसमें आपको repair, overhaul, installation of trails, main propulsions machinery, auxiliary machinery, governors, deck machinery, ठीक है। और ये मशीनरी वगैरह का काम होता है इंजन फीटर में। जो भी मशीन्स होती हैं उनकी जो फिटिंग वगैरह होती है वो इनके द्वारा होती है, ठीक है। Fitting of equipment on board ships, जो भी आपकी जहाज होती है, समुद्री जहाज होते हैं, उनमें जो इंजनों वगैरह इंजन्स का फिटिंग वगैरह होती है ऑन बोर्ड शिप पे, वो आपको करनी होती है, ठीक है, ये काम होता है। और फाउंड्री का work on the various type of cores, patterns, mounts and fitting operations, ठीक है। Also work the casting operations, the rectify rising on the cast work various furnaces able to rectify the occurring during the operations, तो ये काम होता है। और पैटर्न मेकर की बात करें जिसमें सबसे बहुत ज़्यादा लोग भरते हैं, construct on working on the patterns, work as the wood working, ठीक है, जो भी वुड वर्किंग मशीनरीज होती हैं उनका काम यहाँ पे होता है। अब बात करते हैं I C E E fitter. I C E fitter क्या होता है, repair, overhaul, installation of seating to work and trail of main diesel engine. जो भी डीजल इंजन होते हैं उनके जो उनकी जो सेटिंग होती है, उनकी फिटिंग होती है, वो करनी होती है, ठीक है। और इंस्ट्रूमेंट फीटर, इंस्ट्रू देखिए जब फीटर की बात आती है तो फिटिंग वगैरह होती है, सेटिंग वगैरह करनी होती है उनकी, ठीक है। अब बात करते हैं मैकेनिस्ट की, uses of special Machines, tools, trade such as automated lathe and uh, crank turning lathe using advance machine such as three axis, five axis C N C machine. तो ये मैकेनिस्ट, एक मैकेनिस्ट का क्या काम होता है, वही काम इसके होते हैं, ठीक है। मैकेनिक का जो काम होता है, मिल राइट फीटर, ठीक है, मिल राइट फीटर का है। पेंटर का काम क्या होता है आपको पता ही है। प्लेटर का मैंने आपको बता दिया था पहले भी, ठीक है। और शीट शीट मेटल वर्कर, जो शीट मेटल वर्कर होते हैं, जो नीचे का स्टील की प्लेट होती हैं, जो शीट होती हैं, उनकी वेल्डिंग करनी होती है, सारी वो शीट होती हैं जो धरती पे जो जो फर्श लगता है जिस चीज़ का, उसे शीट बोलते हैं, जो शिप्स वगैरह पे जो फर्श लगता है, ठीक है, वो आपको समझ में आ गया। पाइप फिटर क्या होता है, पाइप फिटर का जो भी शिप्स वगैरह पे, जो भी सबमराइन वगैरह पे जो पाइप की फिटिंग होती है, वो पाइप फिटर का काम होता है। रेफ्रिजरेशन ऑफ एयर कंडीशनिंग, जो शिप वगैरह पे नेवी में जो जहाज़ वगैरह होंगे उनका रेफ्रिजरेशन जो होगा, रेफ उनमें फ्रिज भी होगा, उनमें एसी भी होगा, वो आपका यहाँ पे काम होगा। उनकी साफ संभाल, उनकी ठीक क्या वो कूलिंग कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, उनकी टेस्टिंग करनी, उनको चेक करना, उनकी मेंटेनेंस करनी, उनकी सर्विस करनी, ये सारा काम रेफ्रिजरेशन और एयर कंडीशनिंग का होता है। अब बात करते हैं टेलर की। टेलर का क्या काम करना होता है वो आपको सभी को पता है। टेलरिंग का जो भी फैब्रिक पोर्शन होता है, ठीक है, उनको सेट करना, उनको सीलना, उनको सीमना, ठीक है। वेल्डर, वेल्डर का क्या काम करता है, वेल्डिंग करनी, जहाँ पे भी कोई भी चीज़ कोई लूज़ हो रही है उसको फिट करना, वेल्डिंग करनी, वेल्डर का काम होता है। रडार फिटर, जो रडार का जितना भी काम करता है, जो एक रडार सिस्टम होता है शिप्स पे, उनका जो सारा काम होता है वो उनका होता है। रेडियो फिटर होता है, installation of setting and the trail of all communication system. Radio fitter का काम क्या होता है, जो भी शिप्स पे जो हम बात करते हैं कि हम कहाँ पे आगे हेलो हेलो बोल के जो बात करते हैं, वो सारा रेडियो फिटर का होता है। कम्युनिकेशन में जो कम्युनिकेशन का जो इसमें सिस्टम होता है, ठीक है। बस यही है मेन मेन चीज़ें। और आपको यहाँ पे ब्लैक स्मिथ लिखा हुआ है, और इसमें होता है आपका survey, repair of anchor, chain, cable, load chain, chain वगैरह का होता है, ठीक है। और चैन वगैरह की सेटिंग करनी, टेस्टिंग करनी, ये सारा उसका होता है। बॉयलर मेकर का, बॉयलर मेकर का तो जो भी हीटर वगैरह की चीज़ें होती हैं वो सारा बॉयलर मेकर का होता है। तो ये सारे काम हैं मेरे हिसाब से, आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई। और अगर आपके कोई, आप जिस ट्रेड में भरना चाहते हैं उस ट्रेड का आपको समझ में नहीं आया तो आप नीचे पूछना कि सर ब्लैक स्मिथ का क्या काम होता है, तो आपके उसके नीचे मैं लिख दूंगा कमेंट बॉक्स में, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में, तो आपको समझ में आ जाएंगी। तो कृपया इस वीडियो को कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें अगर आपका कोई अभी भी डाउट है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।